हेलो स्टूडेंट्स, सभी को नमस्कार एवं government college Karauli BSc part first की इस क्लास में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। विद्यार्थियों, हर वर्ष प्रथम सत्र जुलाई में शुरू होता है, लेकिन विश्वव्यापी महामारी के इस दौर में हम लोग bsc पार्ट फर्स्ट में अब जबकि अक्टूबर जाने वाला है, एक दूसरे के समक्ष उपस्थित नहीं हो पाए हैं। गवर्नमेंट की गाइडलाइंस के अनुसार जब भी समय आएगा हम आपस में एक दूसरे के समक्ष उपस्थित होंगे, लेकिन तब तक आप लोगों को physics का अध्ययन इस व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से करना है, तकनीकी की सहायता से करना है। bsc सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर की इसी प्रकार से अध्ययन कार्य पिछले तीन महीने से जारी है। हम लोग समय-समय पर आपको वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से यूट्यूब चैनल के द्वारा आपको पाठ्य सामग्री उप-, उपलब्ध कराएंगे। नोट्स पीडीएफ के रूप में होगा। समय-समय पर आप लोग ये सब देखते रहें। यूट्यूब चैनल की लिंक इसी ग्रुप पर आपको भेज दी जाएगी। यूट्यूब पर मेरी तीन प्लेलिस्ट ऑलरेडी बनी हुई हैं।
जो bsc सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के लिए हैं। इनमें चौथी प्लेलिस्ट आपके लिए होगी। bsc फर्स्ट ईयर में आपके तीन पेपर होते हैं। इनमें पेपर फर्स्ट Mechanics को हम लोग शुरू करेंगे तो आपको प्लेलिस्ट Mechanics के नाम से बनी मिलेगी। इसके अलावा प्रत्येक वीडियो की लिंक भी आपको इस व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज दी जाएगी। आप सभी विद्यार्थी रेगुलर रूप से अध्ययन करें। इस ग्रुप में केवल वे विद्यार्थी ही जोड़े गए हैं जिनका रेगुलर इस कॉलेज में एडमिशन है और ये विद्यार्थी जिन्होंने अपना phone number on record submit किया है। यदि किसी विद्यार्थी का नंबर स्वयं का नहीं है या उसके किसी रिश्तेदार का नंबर है और उसके पता लगे तो वो मेरे को अलग से मेरे फ़ोन नंबर पर व्हाट्सएप पर या फ़ोन करके मेरे को बता दें, उसका नंबर भी इस ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। आप सभी विद्यार्थी रेगुलर इस ग्रुप को देखते रहें, वीडियोज़ को पढ़ते रहें, समझते रहें और पीडीएफ नोट्स को पढ़ कर के समझें। जो भी आपको प्रॉब्लम आए आप व्हाट्सएप के ज़रिए, टेलीफोन के ज़रिए मेरे से पूछ सकते हैं। इस प्रकार से जब तक कि हम लोग एक दूसरे के समक्ष उपस्थित नहीं हो पाएंगे, अध्ययन का यह कार्य इसी प्रकार से जारी रहेगा। धन्यवाद। Hello students, government college Karauli BSc part first physics की क्लास में आप सभी का स्वागत है। It's my first lecture. विद्यार्थियों, physics में कुल कोटा यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड है हमारा ये कॉलेज और उसके अनुसार कुल तीन पेपर आपके सिलेबस में होते हैं थ्योरी के। पहला पेपर Mechanics यांत्रिकी, दूसरा पेपर इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, विद्युत चुंबकत्व, ये दूसरा पेपर है। तीसरा पेपर ऑप्टिक्स यानी कि प्रकाशिकी, और चौथे रूप में प्रायोगिक कार्य होता है, प्रैक्टिकल्स। ये आपके सिलेबस के मुख्य बिंदु हैं। विद्यार्थियों, सभी सब्जेक्ट्स में, चाहे physics है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, सभी में तीन-तीन पेपर होते हैं, जबकि आप लोगों के सिलेबस में सीनियर हायर सेकेंडरी तक दो पेपर हुआ करते थे। तो यहाँ आपको तीन पेपर होंगे, सिलेबस कुछ तुलनात्मक रूप से ज़्यादा है। पहला पेपर Mechanics का हम लोगों को शुरू करना है। किताबें, बुक्स आपको खरीदनी है, तो इन किताबों में जो फर्स्ट ईयर के सिलेबस को फ्रेम आउट करती हैं, सभी की अलग-अलग पेपर्स की अलग-अलग किताब हैं। ये सारी किताबें मार्केट में उपलब्ध हैं। कॉलेज बुक हाउस, एक तो सीबीएच इस पब्लिकेशन की है, दूसरी आरबीडी रमेश बुक डिपो इस पब्लिकेशन से हैं, एक ये जयपुर पब्लिकेशन हाउस इससे हैं। हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों ही मीडियमों में किताबें हैं। एक चीज़ और मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यहाँ हिंदी और अंग्रेजी माध्यम से कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता। आप हिंदी चाहें हिंदी रखें, इंग्लिश चाहें इंग्लिश रखें, माध्यम की bsc में आकर के कोई अलग पहचान या अलग कुछ नहीं रहता है। इनमें से कोई सी भी किताब जो भी आपके पास उपलब्ध हो, जो भी मार्केट में अवेलेबल हो जाए, आप खरीद लें। सभी किताबें अच्छी हैं, सभी में सिलेबस पर्याप्त है। सिलेबस के अनुसार इसमें हम पहले पहला पेपर शुरू करेंगे यहाँ पर, that is Mechanics यानी कि यांत्रिकी। और यांत्रिकी ही नहीं, सभी में, सारे पेपर्स में कुल according to syllabus there are five units in each paper. सभी पेपरों में पाँच यूनिट होती हैं, पाँच इकाई हैं। इन पाँचों इकाइयों के रूप में हमें अध्ययन करना है।
विद्यार्थियों, यहाँ फर्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं, आप लोगों के पास में पर्याप्त समय था, आपने निश्चित रूप से उस समय का उपयोग किया होगा और उसमें आप लोग जो अब तक physics पढ़ चुके हैं उसका अध्ययन आपको एक बार फिर से बीच-बीच में करते रहना चाहिए। You should go through the funda-, fundamentals in physics up to class twelfth standard. बारहवीं कक्षा तक के जितने भी physics के फंडामेंटल्स हैं उन सब का आपको एक बार अध्ययन कर लेना चाहिए, उनके बारे में पता होना चाहिए। किस तरह की चीज़ें मेनली होनी चाहिए, जैसे कि फिजिकल क्वांटिटीज, भौतिक राशियाँ आप बहुत अच्छे से जानते हैं। मौलिक राशि क्या है, व्युत्पन्न राशियाँ क्या होती हैं, फंडामेंटल क्वांटिटीज। तो ये भौतिक राशियाँ जो मैं समझता हूँ इलेवेंथ क्लास के पहले चैप्टर से ही physics शुरू होता है, उनके मीनिंग्स क्या हैं, उनकी यूनिट्स क्या हैं, उनकी विमाएँ क्या हैं, किस तरह से हम भौतिक राशियों की विमा ज्ञात करते हैं, तो इसका एक अध्ययन आपको अच्छे से होना चाहिए। विद्यार्थियों, एक चीज़ मैं और आपको बता देता हूँ कि चाहे physics हो, केमिस्ट्री हो, मैथमेटिक्स हो, किसी भी तरह का ज्ञान है, ये ज्ञान आगे तभी बढ़ता है जबकि पिछला ज्ञान आपको पता हो। तो पीछे आप जो कुछ पढ़ चुके हैं वो सब चीज़ें आप लोगों को यहाँ आनी चाहिए, ये हम आपसे अपेक्षा करते हैं। एक चीज़ और मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ आपको कि क्लास ट्वेल्थ तक आपको लगभग पास किया जाता रहा है, स्पष्ट है ये। क्लास नौ और क्लास ग्यारह, इन क्लास नौ से जी, अ, क्लास शुरू से लेकर के नाइन्थ तक किसी विद्यार्थी को फेल नहीं किया जाता, ये सरकारी पॉलिसी में है। यथासंभव विद्यार्थी को फेल नहीं किया जाता, क्योंकि अगर विद्यार्थी को अर्ली क्लासेस में फेल कर दिया जाता है तो विद्यार्थी ड्रॉप आउट हो जाता है।
क्लास एलेवेंथ में लोकल परीक्षा होती है, इसलिए यहाँ पर भी विद्यार्थी का मूल्यांकन बहुत अच्छी तरह से नहीं होता। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में विद्यार्थी को बोर्ड की परीक्षा से गुजरना पड़ता है, लेकिन वहाँ पर भी प्रत्येक पेपर में आंतरिक मूल्यांकन के दस, बीस परसेंट बीस परसेंट होता है। इंटरनल, सेशनल जो है या इंटरनल है वो, और वो आपके स्कूलों से ही भेजा जाता है। इसके अलावा तैंतीस परसेंट पर पास होने के लिए मात्र तेरह परसेंट विद्यार्थी लाने पर ही अगले क्लास में पहुंच जाता है। तो हम ये कहें कि विद्यार्थी की जो वास्तविक परीक्षा होनी चाहिए वो परीक्षा का दौर कॉलेज एजुकेशन में आकर के होता है। तो यहाँ आपको सिंसियरली पढ़ना है, जो पढ़ाया जाए उसको ढंग से पढ़ना है। इसके अलावा जो सिलेबस है उस सिलेबस को आपको पढ़ना है। एक और physics को पढ़ने के लिए मैथमेटिक्स, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स की आवश्यकता होती है। याद रखिए कि physics का अपने टूल्स, physics के अपने आधार गणित ही होता है। आपको गणित बहुत अच्छी तरह से आएगा तो आप physics को आसानी से समझ पाएंगे। इसलिए गणित को आपको पहले पढ़ना पड़ेगा और गणित के बाद ही आपको अच्छे से physics को पढ़ना है। गणित के कुछ मेन टूल्स जो हमें काम में लेने होते हैं उनमें डिफरेंशिएशन यानी कि अवकलन, इंटीग्रेशन, एक्सपोनेंशियल फंक्शंस, चरघातांकी फलन, लॉग कैलकुलेशंस, इनकी हमें मेनली आवश्यकता होती है। तो ये आप लोगों को बहुत अच्छे से जो कुछ आप पढ़ चुके हैं उनको एक बार आप फिर से रिवाइज कर लें। कुछ क्लास ट्वेल्थ तक के फिजिकल कॉन्सेप्ट्स आप लोगों ने जितने भी पढ़े हैं उनको आप पढ़ लें। कुछ डेफिनेशंस, कुछ टर्म्स, कुछ बिंदु इस तरह से आए थे, कुछ राशियां आई थी जिनकी भौतिक राशियों के मान क्या हैं, उनकी परिभाषाएं क्या हैं, उनकी इकाई क्या हैं, उनकी विमाएं क्या होती हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप पढ़ चुके हैं, वो सब कुछ आपको याद होनी चाहिए, उनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, पता होना चाहिए। तो ये एक मोटा-मोटा सा इंट्रोडक्शन है आपके लिए कि हमें अब स्कूल एजुकेशन से बढ़कर के कॉलेज एजुकेशन में पहुंचना है और कॉलेज एजुकेशन में यूनिवर्सिटी से निर्धारित जो सिलेबस है उस सिलेबस का अध्ययन करना है। विद्यार्थी, एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आपको कि यहाँ कॉलेज एजुकेशन में, गवर्नमेंट कॉलेजेस में इन पेपर्स के केवल एक ही परीक्षा होती है। इसके अलावा बीच-बीच में हम लोग टेस्ट, इंटरनल टेस्ट लेते हैं। लेकिन कोटा यूनिवर्सिटी में इस सिलेबस के भी सेमेस्टर किए जा चुके हैं, यानी कि एक वर्ष की परीक्षा, यानी कि एक पेपर के दो हिस्से होते हैं और उनकी दो बार परीक्षाएं होती हैं। तो ये थोड़ा सा यूनिवर्सिटी की स्टडी में और यहाँ कॉलेज एजुकेशन की स्टडी में भी सिलेबस के अध्ययन से संबंधित एक अंतर है। तो आपको एक बार में पूरा सिलेबस तैयार करना होता है, सेमेस्टर में केवल सेमेस्टर के हिस्से का ही सिलेबस तैयार करके और उसकी परीक्षा से गुजरना पड़ता है। तो यहाँ आपको पूरा सिलेबस तैयार करना है, पूरा पेपर पढ़ना है। इसी आधार पर आप अपनी पढ़ाई पढ़ना शुरू कर दें, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। आप लोग रेगुलर पढ़ें, मैं बार-बार कहता हूँ, जो कुछ पढ़ाया जाए उसको रेगुलर पढ़ें, जितना भी करवाया जाए उसे रेगुलर अपने सॉल्व करें, आप खुद सॉल्व करें, अपने नोट्स खुद बनाएं। यद्यपि हम लोग पीडीएफ फॉर्मेट में आपको नोट्स भी भेजते रहेंगे, जो कुछ यहाँ पढ़ाया जाएगा, ये लिखाया जाएगा या लिखेंगे हम इसको लिख के, तो इसकी फ़ोटो लेकर के पीडीएफ बना करके ये भी आपको पहुँचा देंगे। लेकिन सही मायने में नोट्स तो वही होते हैं जो आप खुद यहाँ से पढ़ें, टीचर पढ़ाए और उसके बाद में किताब को पढ़ें और किताब को पढ़ने के बाद में आप खुद अपने आप में तैयार करके लिखें, वो आपके अपने वास्तविक नोट्स होते हैं। तो ये पहला दिन है, पहली क्लास है, ये मेरा आपको एक संदेश है। धन्यवाद।